हेलो दोस्तों, आये कुछ नया करे में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं आपके सामने बहुत ही कुछ अच्छा ट्रिक्स दिखाने वाला हूँ, प्लीज़ हमारे साथ बने रहिए। जब हमारा भूख लगता है तब हम कुछ भी खा लेते हैं, कुछ मालूम ना ही करके। तो इसके बदले क्या होता है आपको क्या मालूम है? हाँ फ्रेंड, हम आज आपको ऐसा ही कुछ दिखाने वाला हूँ जिससे आपका पेट भी भर जाएगा और मन भी भरेगा और फैट भी नहीं बढ़ेगा। तो देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर एक थाली में घर में रखा हुआ जो सब्जी था वो ले लिया है। आप चाहे तो कुछ भी सब्जी यहाँ पर ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर गोभी लिया है, टमाटर लिया है, आलू लिया है और ज़रा सा कैप्सिकम भी कुछ लिया है। तो आपका मन चाहे सब्जी यहाँ पर आप ले सकते हैं। जितना भी सब्जी आप दोगे उतना ही स्वाद इसका बढ़ जाएगा। हम तो रोज़ कुछ ना कुछ सब्जी घर पर खाते हैं तैयार करके, तो आज कुछ नया आपको हम करके दिखाऊंगा। इससे क्या होगा, आपका पेट भी भरेगा और मुख का जो स्वाद है वो भी परिवर्तन होगा। तो चलिए और देख लीजिए हम आपके लिए क्या करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया है, गैस ऑन कर चढ़ा दिया है और यहाँ पर जितना सब्जी हमारा कटा हुआ है वो सब्जी को हम यहाँ पर दे देंगे। इसमें हम ना ही डालेंगे कोई तेल और ना ही डालेंगे कोई मसाला। ये तेल और मसाला से हमारा फैट दिन ब दिन बढ़ते जा रही है। इस पर हम पानी ऐड करेंगे और पानी से इसको बॉईल होने तक छोड़ देंगे। कोई भी मसाला इसमें नहीं चाहिए। अगर ये तैयार हुआ हम रेस्टोरेंट में खाएंगे तो हमारा शरीर में बहुत ही दिक्कत होगा। देने वाला है सिर्फ नमक, परिमाण अनुसार नमक देने वाले हैं और हम दे दिया है हाफ चम्मच नमक देकर ढक्कन लगाकर हम दस दस मिनट या पंद्रह मिनट वेट करेंगे। फिर हो गया है दस मिनट पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए पानी तो पूरा से पूरा खा चुका है, अभी मर चुका है। तो इसका जो विटामिन है वो विटामिन रह गया है ये सब्जी के पास। अभी देखिए यहाँ पर हम एक चम्मच की कम सरसों का तेल लिया है, आप चाहे तो इसमें घी डाल सकते हैं। अभी देखिए फ्रेंड्स, ये तो खीरा है, ये प्याज का जो स्वाद है वो ले आते हैं। फिर इसमें आप प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन हम प्याज इसमें नहीं डालेंगे। प्याज के स्वाद ले आने के लिए यहाँ पर डालेंगे कटा हुआ टुकड़ा हुआ खीरा। प्याज के तरह हम फ्राई कर लेंगे। तो कब तक फ्राई करेंगे, प्याज जैसे ब्राउन कलर का हो जाते हैं उस तरह हम ब्राउन कलर का होने के लिए वेट करेंगे। इससे क्या होता है, स्वाद थोड़ा सा बढ़ जाता है। कुछ अदरक को हम ब्लेंड कर लिया है, वो अदरक हम इस पर डालेंगे। आप चाहे तो ना भी डाल सकते हैं। फिर वो बॉयल हुआ जो सब्जी था वो सब्जी को मैंने यहाँ पर डाल दिया है।
फिर इसमें डेढ़ कप के माप से मैंने पानी डाल दिया है। देखिए फ्रेंड्स, इसको हम छोड़ देंगे। आप यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर कटोरी पे पानी लिया है और पानी में हम हल्का सा कॉर्नफ्लावर जो है, कॉर्नफ्लावर डालेंगे ठंडे पानी से। आप चाहे तो कॉर्नफ्लावर ना भी दे सकता है, लेकिन कॉर्नफ्लावर हमारा शरीर के लिए बहुत अच्छा नहीं है, ये हमको पता होना चाहिए। जो सूप हम बना रही है वो सूप थोड़ा सा गाढ़ा होने के लिए कॉर्नफ्लावर हम यूज़ करते हैं। अगर आप जो स्वास्थ्य विधि है वो मानकर खाओगे तो आपको ये कॉर्नफ्लावर नहीं चाहिए। तो ये तो अच्छा तरीके से बॉइल्ड हो चुका है। फिर ये कॉर्नफ्लावर हम ऐड कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा बना है। फिर हम आपको दिखा रहे हैं। गर्मा गर्म चम्मच से अगर ये खाओगे तो बहुत ही पुष्टि मिलेगा और खाने में भी स्वादिष्ट होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो काली मिर्च का डस्ट है वो हमने ऐड कर दिया है। नींबू का रस थोड़ा सा ऐड कर दिया है। फिर इसके बाद अगर नींबू का रस आप ना देना चाहे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं। इस पर आप टमाटो का जो सॉस बाज़ार में मिलता है वो भी दे सकते हो। अपने हाथ पे टमाटर सॉस बनाकर दे सकते हो, लेकिन सॉस दरअसल हमारा पेट के लिए अच्छा नहीं है, तो इसलिए अच्छा स्मेल होने के लिए मैंने
यहाँ पर नींबू का रस डाला है। तो आइए नेक्स्ट टिप्स पर।
फ्रेंड्स, ये देखिए, ये तो स्कॉच ब्राइट है, हर तरीके से स्कॉच ब्राइट है और ये बिना हमारा घर संसार नहीं चलता है और इसके बिना बर्तन भी साफ नहीं होता है। लेकिन इसका व्यवहार करने का जो तरीका है वो हमको दरअसल अच्छे से जानना चाहिए, नहीं तो इसके कारण से घर में, बर्तन में और सारा किचन में बैक्टीरिया फैल जाएंगे। इसको व्यवहार करने वक्त, व्यवहार करते करते बहुत ही इससे बदबू आते हैं। तो देखिए इसको क्या करना चाहिए। मैंने कढ़ा पर पानी दिया है, पानी दरअसल बॉयल्ड हो चुका है। इसमें हम बॉयल्ड होते होते थोड़ा सा एक दो चम्मच विनेगर डाल देंगे और उसके बाद अच्छे से धो लेंगे। तो गर्म पानी के धोने के बाद इसमें धूप पर सुखा देंगे, इससे बदबू भी चला जाएगा और बैक्टीरिया भी चला जाएगा। ज़्यादा दिन तक इसको व्यवहार भी आप कर पाओगे।
आपका बच्चा हर वक्त टेस्टी खाना मांगते हैं, इसलिए उसको बाहर का खाना मत दीजिए। ब्रेड आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, सेक लीजिए और इस तरह से सैंडविच बना दीजिए। आलू और सब्जी से मसाला बनाकर दे दीजिए।
इससे उसका टेस्ट भी लगेगा और वो अच्छी तरीके से खा भी पाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अपने बच्चे का भूख मिटाइए, घर का खाना बनाकर मिटाइए, बाहर का खाना मत दीजिए, शरीर में कोई दिक्कत नहीं होगा। आज का वीडियो फ्रेंड्स यहाँ तक। आप ऐसा ही खाना तैयार करना अपने हाथों से और खाना। फिर मिलेंगे एक नया सा वीडियो के साथ। अच्छा रहना, सुस्त रहना, शरीर के ऊपर ध्यान देना। Good bye, thank you, take care.